आज तारीख है 31 दिसंबर 2023 बस कुछ ही समय में ये साल खत्म हो जाएगा फिर आएगी नई तारीख 2024 की आप सभी दर्शकों को लोकल टीवी की ओर से नए साल की हारदिक शुपकामनाय मैं हूँ कौशिक और शुरू करते हैं आज कागजनगर की ताजा खबरे हेडलाइन्स के साथ संपन हुई लोक अदालत गांजा अजब्त दसवी की परीक्षा समय सारिनी शांती से मनाय नया साल कहा पुलीज डिपार्टमेंट ने तो शुरू करते हैं आज पहली खबर से आज सिर्पूर कोर्ट में लोक अदालत का आयोजन किया गया कोर्ट ने दिये जानकारी के अनुसार आज एक ही दिन में कुल 4086 के सुलज़ः गये इस कोर्ट में नयाधिश के रूप में सीनियर सिविल जजज श्री के युबराज उपस्थित थे और उनके साथ कोर्ट के तमाम वकील भी उपस्थित थे तो सभी ने करिब करिब 4,086 केसों का निप्टारा आज एक ही दिन में करवा दिया अगली बार जब लोक अदालत लगेगी लोकल टीवी पर इसकी सूचना आपको दी जाएगी और आप भी अपने केस का जल्द से जल्द निप्टारा इस लोक अदालत के जरिये कर सकेंगे चलते हैं अगली खबर की ओर जहां पुलीस ने एक जानकारी दी है कल कागजनगर फ्लाई ओवर के पास पुलीस ने चेकिंग अभियान चलाया चेकिंग के दोरान बासंती नगर तीन नंबर विलेज से कागजनगर की ओर आ रहे एक युवक के पास से गांजा जप्त किया गया है पुलीस अफसर श्री स्वामी बुद्धे जी ने बताया कि युवक के पास से करीब 40 ग्राम गांजा जप्त किया गया युवक को हिरासत में लेकर उस पर केज दर्ज कर लिया गया है वहीं इसी तरह की एक दूसरी घटना हमारे ही जिले के वांकीडी गाउं में हुई जहां पुलीस ने महराष्ट से मंचिरियाल की तरफ जा रहे एक युवक के पास से तेरा सो बीस ग्राम गांजा यानि एक किलो तीन सो बीस ग्राम गांजा जबत किया अब चलते हैं आज की तीसरी और इंपॉर्टन्ट न्यूस पर टेंथ क्लास के एक्जाम की समय सारिनी यानि टाइम टेबल आ गई है Secondary Board के दिये जानकारी के अनुसार First Language की परिक्षा 18 मार्च को है इसके बाद Second Language की परिक्षा 19 मार्च को होगी Third Language की परिक्षा 21 मार्च को होगी Mathematics की परिक्षा 23 मार्च को होगी उसी तरह Physics की और Biology की परिक्षा 26 और 28 मार्च को होगी आखिर में Social Studies की परीक्षा 30 मार्च को होगी इसके बाद 1 और 2 अप्रैल को Vocational Subjects की परीक्षा होएंगी परीक्षा का समय सुबह 9 बजे से 12 बजे तक है लेकिन केवल Science के एक्जाम यानि Physics और Biology के दिन एक्जाम 11 बजे ही खत्म हो जाएंगे तो आपको समय का भी ध्यान रखना पड़ेगा अगर आपको इसके बारे में डीटेल जानकारी चाहिए तो आप स्क्रीन शॉट लेकर के इस पोटो को रख सकते हैं इसी के साथ सम अचार हो गए हैं सम आप हाँ एक ज़रूरी सूचना ये है कि पुलीस डिपार्टमेंट ने इस बार न्यू यर की रात को कड़क कारवाई करने की चेतावनी दी है कहा है कि देर रात तक बीजे बचा कर ड्रिंक और ड्राइव, ट्रिपल राइडिंग, रॉंग रूट जैसे गाड़ियों के नियम तोड़ने पर इस बार कड़क कारवाई की जाएगी पुलीस अभी भी रास्ते पर पेट्रोलिंग कर रही है इसलिए सावधानी से शांती के साथ इस New Year को मनाए आप सभी को नए साल की एक बार फिर से शुब कामनाए धन्यवाद